Hello guys, welcome back to my channel. And guys, आज मैं आपको बताने वाला हूँ Artemis एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइज़, अगर आप भी जानना चाहते हो ये एप्लीकेशन है क्या और इसे अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले गाइज़, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए और साथ में इस बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो गाइज़ आपको करना क्या होगा, प्ले स्टोर के अंदर आना है और इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लीजिए और डाउनलोड करने के बाद इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में ओपन कर लेना है। तो जैसे ही इस एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में ओपन करेंगे तो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको लैंग्वेज चूज़ करने का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर आपको लैंग्वेज चूज़ करनी है, मैं इंग्लिश लैंग्वेज यहाँ पर चूज़ करूँगा और उसके बाद ऊपर की साइड में टिक वाले ऑप्शन पर मैं क्लिक करूँगा। जैसे टिक वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे उसके बाद इस तरह का ऑप्शन हमारे सामने आ जाएगा। सबसे पहले हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, फिर से हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद एक बार फिर से हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देखते हो पिक ए स्टाइल का ऑप्शन मिलेगा। तो बेसिकली ये जो एप्लीकेशन है एक ए आई आर्ट जनरेटर एप्लीकेशन है, जिसके अंदर आप अपनी फ़ोटो से ए आई आर्ट जो है जनरेट कर पाएंगे। ठीक है, बहुत सारी अलग अलग कैटेगरी मिल जाएगी, जिस भी कैटेगरी का आपको आर्ट क्रिएट करना है, जनरेट करना है, वो यहाँ पर आप जो है सेलेक्ट कर पाएंगे। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर जो है बारबी वाला ये जो है सेलेक्ट करूँगा, मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा और उसके बाद इस एरो के ऊपर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारी गैलरी ओपन हो जाएगी। ठीक है, तो अपनी गैलरी से आपको फ़ोटो सेलेक्ट करनी है, जो भी फोटो आप ए आई आर्ट में कन्वर्ट करना चाहते हो वो फोटो यहाँ पर आप जो है सेलेक्ट कर लीजिए। ठीक है, तो चलिए फॉर एग्जांपल के लिए हम कोई भी एक फ़ोटो चूज़ करेंगे जो हम कन्वर्ट करना चाहते हैं। तो गाइस हम क्या करेंगे, ये वाली फ़ोटो यहाँ पर हम जो है चूज़ करेंगे। ठीक है, फ़ोटो मैंने यहाँ पर ये चूज़ कर ली। उसके बाद इस एरो के ऊपर हम क्लिक करेंगे और उसके बाद हमारी फ़ोटो यहाँ पर जो है चूज़ हो चुकी है। ठीक है, सेलेक्ट हो चुकी है। हम यहाँ पर कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे उसके बाद जनरेट now वाला ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर हमें क्लिक करना होगा और उसके बाद दो ऑप्शन हमें जो है मिल जाएंगे, generate now, watch video ads और अनलॉक प्रो वाला। ठीक है, तो इसके लिए आपको प्रो वर्जन लेना पड़ेगा जिसके अंदर आपको कोई एड शो नहीं होगी और अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाएगा। अगर आप नहीं लेना चाहते तो एक ऐड को वॉच करके भी जनरेट आप जो है कर पाएंगे। तो चलिए हम एक ऐड को वॉच करेंगे, हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद देखते हो all done, your art is ready. तो हमारा जो आर्ट है वो रेडी हो चुका है और नीचे की साइड में हम देखेंगे व्यू now वाला ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर हम जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद देखते हो हमारा जो आर्ट है वो यहाँ पर जो है रेडी हो चुका है। ठीक है, हमारा जो भी आर्ट है वो यहाँ पर जो है कन्वर्ट होकर रेडी हो चुका है। उसके बाद इसे सेव करना है तो यहाँ पर देखते हो डाउनलोड वाला ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके वॉच वीडियो एड्स, एक और यहाँ पर ऐड को वॉच करना है, उसके बाद इसे जो आप डायरेक्टली सेव कर पाएंगे अपनी गैलरी के अंदर। ठीक है, तो एक ऐड को वॉच करके आप डायरेक्टली इसे जो है सेव कर पाएंगे। साथ ही साथ और भी इसके अंदर ऑप्शंस मिल जाएंगे, मैं आपको बता देता हूँ। तो गाइज़ यहाँ पर बहुत सारे अलग अलग से यूनिक से आर्ट्स है, इसमें से जो भी आप लेना चाहते हो अपने हिसाब से आप सेलेक्ट कर पाएंगे और जिसमें भी अच्छी आर्ट यहाँ पर कन्वर्ट हो रही है वो यहाँ पर आप सेलेक्ट करके अपनी आर्ट वाली फ़ोटो जो है कन्वर्ट कर पाएंगे। ठीक है, अगर आपको प्रीमियम लेना है तो ऊपर की साइड में आप देखेंगे प्रीमियम वाला भी ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप जो प्रीमियम लेना चाहते हो तो यहाँ से आप जो है ले पाएंगे। इसकी जो प्राइस है वो भी यहाँ पर जो है शो हो रही है, यहाँ पर आप जो है देख पाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है सेटिंग वाला भी ऑप्शन मिलता है, इसके सेटिंग्स में जाकर आप अपनी लैंग्वेज वगैरह चूज़ करना चाहते हो तो वो भी यहाँ से आप जो है कर पाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से गाइज आप अपने फ़ोन में Artemis एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं।